dahi vada ऐसा हो कि मुँह में रखते ही घुल जाए और खाने वाला पाँच सात dahi vada खा जाए तो आप समझ जाइएगा कि dahi vada आपका बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है। तो आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बता रही हूँ जिसका इस्तेमाल करके अगर आप dahi vada बनाएँगे तो खाने वाला दही वड़े के साथ उंगलियाँ भी खा जाएगा। रुई से भी ज़्यादा सॉफ्ट, स्वाद ऐसा जो दिल को छू जाए, आज हम ऐसा dahi vada बनाएँगे। तो इस वीडियो में आप सारे स्टेप को एकदम ध्यान से देखिए जिससे कि आपका भी dahi vada एकदम स्वादिष्ट बनेगा।
तो dahi vada बनाने के लिए सबसे पहले मैंने डेढ़ कप उड़द की दाल को धुली वाली अच्छे से भिगो के रखा था छः से सात घंटे के लिए। ये फूल गई है तो इसके पानी को मैं हटाकर इसको साफ़ कर लूँगी। दाल को अच्छे से साफ़ करने के बाद इसको डालूँगी मैं एक ग्राइंडिंग जार में। ये जो मेरा जार है ना, मीडियम साइज़ का है, तो इतने बड़े जार में दो बार में दाल पिस के रेडी हो जाएगी। और साथ ही साथ मैं इसमें डाल देती हूँ दो चम्मच खाने वाला तेल। मेरी जो सास है ना, यानी मम्मी जी है ना, उन्होंने बताया था कि दही बड़े जब भी बनाओ तो दाल पीसते समय उसमें थोड़ा सा तेल डाल दो, दही बड़े बहुत सॉफ्ट बनते हैं। इसको हम एक बार अच्छे से चला लेंगे। चलाने के बाद ये जो दाल है अभी गाढ़ी है और अच्छे से पिसी भी नहीं है, तो अब मैं क्या करूँगी, इसमें डाल दूँगी आधा कप पानी। और पानी डालने के बाद दाल को हम लगभग पाँच से छः मिनट तक पीसेंगे। तो यहाँ पर ये मैं ट्रिक बता रही हूँ कि आप मिक्सी के जार में ही दाल को अच्छे से फेंट लें छः सात मिनट, तो आपको हाथ से फेंटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए दाल यहाँ पर अच्छे से पिस गई है, आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ हो गई है, प्रॉपर तरीके से चिकनी हो गई है। कटोरी में पानी लेकर इसको हम डाल के देखेंगे, ये देखिए ऊपर तैर रही है, इसका मतलब है कि परफेक्ट तरीके से पिस चुकी है। पीसने के बाद मैंने यहाँ पर दाल को निकाला बाउल में, सारी दाल मैंने पीस ली है। डालूँगी मैं इसमें थोड़ा सा नमक, आधे चम्मच के करीब, अच्छे से मिला दूँगी। इसको फेंटना नहीं है, बस नमक को अच्छे से मिलाना है। ये देखिए मैं आपको टेक्सचर चेक कराती हूँ, एकदम परफेक्ट दाल का टेक्सचर आ गया है, एकदम स्मूथ हो गई है। अब हाथों में लगाएँगे थोड़ा सा पानी और लेंगे दाल का पोर्शन। पानी लगाने से जो दाल है हाथों में चिपकती नहीं है और बहुत ही आसानी से ये तेल में चली जाती है। ये देखिए, तो बस इसी तरीके से हमें बड़ों को बनाते जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो तेल का टेम्परेचर एकदम लो है, तो हमें लो फ्लेम पे ही इसको अच्छे से तलना है। जैसे जैसे बड़े तलेंगे अपने आप ही फूलते जाएँगे। यहाँ पर एक ट्रिक और है कि आप एक चम्मच लें और तेल को ऐसे उछालते जाएं बड़ों के ऊपर, जिससे कि ये और भी ज़्यादा फूलेंगे और अच्छे से तल जाएंगे। अभी आप देख सकते हैं बड़े जो है ना चिपके हुए हैं, जैसे जैसे ये तलेंगे अपने आप ही अलग हो जाएंगे, कुछ इस तरीके से। ये बड़े तल के तैयार हो गए हैं, इनको निकाल कर मैं साइड में रख लेती हूँ एक प्लेट में।
तो सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके अब हमें इसी तरीके से और बड़े बना के रख लेने हैं। यहाँ पर मैंने सारे बड़े बना लिए हैं। एक बड़ा मैं चेक करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है, अंदर से भी अच्छे से सिक चुका है, बिल्कुल भी इसमें अंदर गुठली नहीं है। कई लोगों की प्रॉब्लम होती है कि बड़े के अंदर गुठली पड़ जाती है, तो वो गुठली इसलिए पड़ती है कि बड़ों को वो लोग क्या करते हैं कि हाई फ्लेम पे सेक देते हैं। ध्यान रखें कि इनको लो फ्लेम पे ही सेकें। अब बड़ों को एक पानी के पतीले में हमें ऐसे डाल देना है। ये जो पानी है रूम टेम्परेचर वाला है, गर्म नहीं है, और ढक के छोड़ देना है। यहाँ पर बड़ों को फूलते फूलते पूरे आधा घंटा हो गए हैं, अच्छे से फूल गए हैं, कलर भी चेंज हो गया है। दबाने से ये देखिए पानी निकल रहा है, पानी भी इन्होंने अंदर तक सोख कर लिया है। बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट बने हैं। चलिए प्लेटिंग कर लेते हैं। आप यहाँ पर बड़े को देख सकते हैं कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है, बहुत बहुत बढ़िया बड़ा बना है। तो ये मैंने यहाँ पर प्लेट में रख लिए हैं बड़े। आपको जितने बड़े एक बार में लगाने हैं प्लेट में उतने लगा सकते हैं। और डालूंगी इनके ऊपर सुपर टेस्टी एकदम यम्मी वाला दही। दही बड़ों का मेन इंग्रेडिएंट होता है दही, तो दही आप भर भर के डालें। डालूंगी इमली की खट्टी मीठी चटनी, इसका वीडियो चैनल पे है, आप जाके देख सकते हैं। और मैंने इनका लिंक भी दिया है, लिंक पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी मिर्च और भुना हुआ जीरा। ये हमारी हो गई है दही बड़े की प्लेट तैयार। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया लग रही है, बिल्कुल बाजार के जैसे मुंह में घुल जाने वाले दही बड़े बन के तैयार हुए हैं। और एक बड़ा हम काट के देखते हैं, देखिए रुई की तरह नरम सुपर सॉफ्ट दही वडा बना है। और आप देख सकते हैं कि बड़ों के अंदर दही भी अच्छे से भर गया है। आप भी रक्षाबंधन पे इन बड़ों को ज़रूर ट्राई करें और घर में कैसे लगे आपके ये बड़े कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलेंगे अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।